हेलो बच्चों, आज की कहानी का नाम है खूनी जील एक बार की बात है, एक जंगल में एक जील थी, जो खूनी जील के नाम से प्रसिद्ध थी शाम के बाद कोई भी उस जील में पानी पीने के लिए जाता तो वापस नहीं आता था एक दिन चुन्नो हीरन उस जंगल में रहने के लिए आया एक बार की बात है, ऐसा हुआ कि उसकी मुलाकात जंगल में जगू बंदर से हुई जगू बंदर ने चुन्नो हीरन को जंगल के बारे में सब बताया, लेकिन उस जील के बारे में बताना भूल गया जगो बंदर ने दूसरे दिन चुन्नो हिरन को जंगल के सभी जानवरों से मिलाया जंगल में चुन्नो हिरन का सबसे अच्छा दोस्त एक चीको खरगोस बन गया चुन्नो हिरन को जब भी प्यास लगती थी तो वह उस जील में पानी पीने जाता था वही शाम को भी उसमें पानी पीने जाता था एक शाम को वह उस जील में पानी पीने गया तो उसमें बड़ी तेजी से अपनी और आता हुआ मगर मच देखा जिसे देखकर वह बड़ी तेजी से जंगल की तरफ भागने लगा रास्ते में उसको जगू बंदर मिल गया जगू ने चुन्नो हिरन से इतनी तेज भागने का कारण पूछा चुन्नो हिरन ने उसको सारी बात बताई जगू बंदर ने कहा कि मैं तुम को बताना भूल गया था कि वह एक खुनी जील है जिससे जो भी शाम के बाद जाता है वह वापस नहीं आता है लेकिन उस जील में मगरमच क्या कर रहा है उसे तो हमने कभी नहीं देखा इसका मतलब वह मगरमच ही सभी जानवरों को खाता है जो भी शाम के बाद उस जील में पानी पिने जाता है अगले दिन जगु मंदर के सभी जानवरों को ले जाकर के जील में वो सब साथ को लेकर गे गया और मगरमच सभी जानवरों को आता देखकर छुप गया लेकिन मगरमच की पीठ अभी भी पानी के उपर दिखाई दे रही थी सभी जानवरों ने कहा कि यह पानी के बाहर जो चीज दिखाई दे रही है वह मगरमच है यह सुनकर मगरमच कुछ नहीं बोला चीको खरगोस ने दिमाग लगाया और बोला नहीं यह तो पत्थर है लेकिन हम तभी मानेंगे जब यह खुद बताएगा यह सुनकर मगरमच बोला कि मैं एक पत्थर हूँ इससे सभी जानवरों को पता लग गया कि यह एक मगरमच है चीको खरगोस ने मगरमच को कहा कि तुम इतना भी नहीं जानते कि पत्थर बोला नहीं करते इसके बाद सभी जानवरों ने मिलकर उस मगरमच को उस ठील से भगा दिया और खुशी-खुशी रहने लगे आज की इस कहानी से हमें क्या सिख्षा मिली? इस कहानी से हमें यह सीक्षा मिली कि यदि हम किसी भी मसीवत का सामना बिना घबराई मिलकर करते हैं तो उससे चुटकारा पास सकते हैं तेंक यू फॉर यू टाइम